परमाणु के नाभिक की खोज। सर्वप्रथम एक रेडियोएक्टिव तत्व से निकले धनावेशित कणों की किरणों को एक स्फुरदीप्त पर्दे पर भेजने पर स्फुरदीप्त पर्दे में चमक उत्पन्न हुई, जहां इस किरण के मार्ग पर अत्यंत पतला स्वर्ण पत्र रखा गया। इस पत्र से टकराकर कुछ कण किनारों की तरफ विचलित हुए। कभी-कभी कुछ कण सीधे पीछे की ओर वापस विचलित हो गए, परंतु अधिकांश कण स्वर्ण पत्र के आर पार हो गए। इसके आधार पर वैज्ञानिकों ने निष्कर्ष निकाला कि परमाणु का अधिकांश भाग खाली होता है, परंतु चूंकि कुछ कण विचलित हो गए, अतः निश्चित रूप से परमाणु के केंद्र में धनावेशित भाग उपस्थित है, जिसे उन्होंने नाभिक का नाम दिया।